बूम हलो माय डियर फ्रेंस तो कैसे अप सब्सक्राइब तो दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ केला तो यह रहा केला यानी बनाना तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि बनाना किस तरह का फूर्ट है इसमें क्या-क्या होते हैं अगर इसको आप खाते हैं तो बो दो कर लीजए क्यों सब्सक्राइब करना किक्यों कि दोस्तों में हम योगा और योगा से रिलेटेड बनाता इसे के बहुत से होते हैं मार्क पर ऑलने चोटी वाल Yay तो से बात करने हैं कि इसमें क्या-क्याद करते हैं कि व्यूंटे के लिए ऊपस छोब अधे जीरे अपनाव में तो इसमें अचेल में चेले में उसलियेší तो कहने के मतलब होता है कि यह एक सस्ता और अच्छा फल है जो आपके बोड़े के लिए काफी बेनिफिट देता है तो दोस्तो अगर आप इसको मार्गण में लेने जाएंगे तो इसली जो है आपको दूसरे फल के मुकाबले आपको काफी सस्ते में मिल जाएगी तो यह जो होता है एनर्जी और काफी मात्रा में केलोरी वगरा होते हैं तो आपके जो है फाइवर वगरा होता है जो आपके बोड़ी के लिए आपके जो डाइस्टिक सिस्टम है उसके लिए भी काफी अच्छा होता है दोस्तो आपका जो बलड फ्री फायर है यानि किडिनी उसक केला के लिए भी काफी अच्छा होता है केला आपके mental health को improve करता है आपके सोचने समझने ने और इसके दिमाग को cool रखता है तो कहने का मतलब है केला पूरी बोड़ी के लिए अच्छा होता है लेकिन दोस्तों यहां पर बात आ जाती है कि केला को हमें कितना खाना चाहिए क्या हमें अगर इससे जो है वेन फिट लेना है तो जितनी मात्रा में नहीं ऐसा विल्कुल भी नहीं करना है अगर एक एबरेज परसन की बात की जाए जो इसे नौर्मल वे में तो आप दो से तीन के लिए लेजिए काफी है इससे जो होता है दोस्तों आपको बहुत ही ज्यादा बैनेफिट मिलेगा केली के बात की जाए तो यह जो है आपकी भूख मिटाले में भी काफी काम आता है क्योंकि दोस्तों अगर आपको आपको भूख अगरा लेने के जोरत नहीं पड़ती है और इससे अगर भूख सांथ हो जाता तो इससे जो है आपकी बॉड़ी में एनर्जी तो मिल भी जाएगी और साथ ही साथ आपका बॉड़ी फीट रहेगा तो इसको जोस्तों जैरली दो तरीके से भी यूज किया जा सकता है वेट करने के लिए भी बेट को लूज करने के लिए भी क्या जाता है बड़ डिपेंड करता है कि आप उसको किस तरह से खाते हैं अगर आप उसको सुवक खाते हैं तो इससे जो होता है कि भूख मर जाती है और आप जो है लंबे समय तक भूखे रहते हैं भूखे नहीं रहते है स्वारी आपको जो है एक्स्टा जो है कैलरी की जोरत नहीं पड़ती है क्योंकि आपके भूख मेट चाहिए तो इससे बोड़ी को बेनफिट मिलता है दोस्तों एक चीज यहां पर में एक्स्टा चीज एड़ कर दे रहा हूं कि आप अगर जो लोग सूचते हैं कि मैं भूख जो है आप खाना खाने के और फिर वर्रॉकाओट करते हैं वर्र्काओट करने से जास्ट एक घंटा पहले ही मैं ऑब दो के लिए उसके बाद वर्रकाओटyin screaming करने में काफी तो अब बात करते हैं कि दोस्तों की लोगों को จะ लेब करना चाहिए जो लोग शुगर है दांट है या फिर डाइवगेटिज बगएरह है तो तो क्या है कि केले में जो है सुगर बढ़ी वाली केले हैं उसमें सुगर की मातरा अधिक होती है और छोटी वाली में थोड़ी काम होती है तो इसलिए दोस्तों आपने सुना होगा कि जो छोटी वाला केला होता है तो वो अच्छा होता है क्योंकि इससे जो है सुगर लेवल हाई होता है तो प्राब्लम हो ही सकती है तो अगर आपको सुगर पैसंड है या फिर जोने लोगों को सुगर की प्राब्लम है तो लोग केला एक से दो केले ले सकते हैं बड़ी वाली तो नहीं खाएं तो ज्यादा बेटर रहे होगा छोटी वाली केले एक दो ले सकते हैं लेकिन दोस्तों अगर मेरी परस्नाल राय रही तो मैं अपना यही कहूंगा तो दोस्तों केलों को बड़ी कर दे जो लोग हां ए जल्दी डाइजेस्ट होने वाली चीज नहीं है तो आपने हो सकता है सुना ओगा या फिर नहीं कोई बात में बता देता हूं कि जो केला होता है वह जल्दी डाइजेस्ट नहीं होता है जिसकारण अगर आप 2,3,4 खा लेते हैं और आपकी पेट खराब हो जाती है तो इसका मतला आपका डाइजेस्टिंग सिस्टम स्ट्रोंग नहीं है इसका मतला को केले को एफ वाइड करना है आप एक दो केले से खात सकते हैं अगर आप एक दो केले खाते हैं उसमें भी आपको पेट खराब हो जाता है तो फिर मती खाये क्योंकि दोस्तों और अगर आपका डाइजेस्टिंग सिस्टम खराब हो जाएगा तो खाना ठीक से पचे गई नहीं और आपकी जो है और आपकी हैल्थ पर पुरा एफेक्ट पड़ेगा तो कहने का मतलब है दोस्तों अगर आपके किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप केले को जो है अगर आप नॉर्मली लेना चाहते हैं तो 2-3 केले ले अगर वेट गेंड करना चाहते हैं तो 4-6 केले ले सकते हैं इन दे तो बस इतना ही दोस्तों अगर यह वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक कर देज और दोस्तों अगर अपने हैं इस चैनल पर तो दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूले क्योंकि दोस्तों मैं फिर से कह दे रहा हूं क्योंकि मैं हॉम वर्काउट हैल्टिप्स और योगा से रिलेटेड वीडियो बनाता हूं ताकि दोस्तों आप घर में ताकि ले सुस्तों मत रहें जाइन बंदे मातर हूं